साल 2023 यू तो कई माईनों में भारत के लिए एतिहासिक और यादगार रहा लेकिन खास तोर पर अंतरिक्ष के क्षेत्र में भारत ने जो कीर्टी मान रचे उससे स्पेस सेक्टर में महाशक्ती बनने की दिश्या में भारत के उचे होते कत को पूरी दुनिया ने देखा चाहे चान की दक्षिनी धुरू पर सफलता पूर्वक लैंडिंग करने वाला पहला देश बननी की उपलब्दी हो या फिर सूर्य के रहसियों को खंगालने के लिए लॉंच किया गया भारत का महत्वा कांग्षी आदित्य एलवन मिशन इस रों ने इन मिशन्स के साथ भारत को अंतरिक्ष की खित्र में नए इतिहास का प्रणीता बना दिया है वहीं इसी कड़ी में अब इस रों नए साल में एक नया बेहत महत्वपूर्ण मिशन लॉंच करने जा रहा है जिसके जरिये कई ऐसे सवालों के जवाब मिलेंगे जो पूरी दुनिया के लिए रहस्य बने हुए है और वो रहस्य है ब्लैक होल का यू तो वर्तमान में ब्लैक होल को लेकर अलग-अलग धारनाय है कई रिसर्चर्स मानते हैं कि ब्लैक होल अंतरिक्ष की वो जगा है जहां फिजिक्स के नियम फेल होने लगते है जानकारों का ये भी कहना है कि ब्लैक होल के आसपास का ग्रैविटेशनल एरिया काफी ज्यादा होता है ये अंधेरे से भरी हुई जगा है वहीं कई स्पेस साइंटिस्ट मानते हैं कि तारे के नश्ट होने पर ब्लाक हूल का निर्मान होता है तो वहीं अब इन सभी सवालों का जवाब देने के लिए भारतिय स्पेस एजनसी इसरो एक जनवरी की सुभा 9 बच कर 10 मिनिट पर श्री हरी कोटा के सतीश धवन स्पेस सेंटर से अंतरिक्ष मिशन PSLV C-58 एक्सपो सैट लॉंच करनी जा रहा है ये सैटलाइट X किलनों का डेटा कलेक्ट करके स्पेस के रहसियों को सुलजाने में मदद करेगा अंतरिक्ष में एक्सपो सैट 50 सबसे चमकीले तारों को टार्गेट करके उनकी स्टडी करेगा इसके अलावा ये neutron stars, pulsar, black hole x-ray binaries, active galactic nuclei और non-thermal supernova के बारे में भी जानकारी कठा करेगा इस मिशन के जरिये 25 सालों तक डेटा कलेक्ट करता रहेगा आपको बता दे कि आदित्य L1 और estrosat के बाद expo sat तीसरी observatory है जिसे भारत की ओर से space में स्थापित किया जा रहा है अमेरिकी अंतरिक्ष एजनसी नासा के अलावा भारत दुनिया का दूसरा मुल्क है जो polarimetry mission लाँच करेगा अमेरिका के mission को imaging x-ray polyimetry explorer यानी ixpe के नाम से जानते हैं यहाँ खास बात यह है कि भारत के expo sat उपग्रह की लागत लगभग 200 करोड यानी लगभग 30 मिलियन डॉलर है जबकि नासा ixpe mission के लिए 188 मिलियन डॉलर किया वशकता है नासा mission के expo sat को 5 साल से अधिक समय तक चलने की उम्मीद है यानी कुल मिलाकर इस रों एक बार फिर अंतरिक्ष में इतिहास रश्ते हुए ब्लाक होल के रहसियों के पहली सुलजाने को बिल्कुल तयार है फिलाल इस खबर में अभी के लिए बस इतना ही देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए सब्सक्राइब करना ना भूले इंडिया पबलिक खबर के यूट्यूग चानल को और बल आइकन दबाए ताकि चानल से जुड़ी सारी लेटेस्ट अबडेट्स आप तक वक्त से पहुँच पाएं झाल को और बल आइकन दोटेश्ट आप से जुड़ी सारी बल आइकन दोटी है